दूसरी और वैक्सिन लगवाने को लेकर लोगों में अभी भी कमी देखी जा रही है यही कारण है कि रविवार को बड़ा मलहरा सामुदाई स्वास्ट केंदर में तन्नाता पसरा रहा इसी प्रकार सनिवार को भी यही हालाद बने रहे अम चार वज़े तक फुल 33 लोगों को ही तीका करान किया जा सका आदर से जन कल्यान समीती की अध्यक्ष प्रीमती मुम्ताज बेगम ने छेतर के नागरिकों से अपील करते हुए कहा कि वैक्सिन लगवाने से किसी भी प्रकार का कोई भी साइट एफेक्ट नहीं है प्रामर्श दाता गोस मुहमत नागरिकों से सोशल डिसेंसिंग का पालन करने मांक से लगाने और सेनेटाइजर को उप्योग करने लगतार साभून से हाथ होने प्रामर्श दाता गोस अहमत ने अब तक 45 से अधिक अनेक लोगों को वैक्सिंग लगवाने के लिए प्रेडित किया है आदर सुनुच के लिए बड़ा मलहारार से सफी ग्वेक की रिपोर्ट वैक्सिने स्मों के पहला डोज मिला है सेकंड क्या कहना चाहते हैं और और जबावाने ने सब्सक्राइब और और ज़रूरी है या तो यह इसे एक तॉंसर पर रहा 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 बड़ावाने सामदर्स वास्तिम में उपदस्त हूं और क्या कारण है कि वैक्षिनेशन को लेकर लोग कम दिखाए दे रहे हैं आज तो बिलकुर भी संख्या में दावत दिखाई है इसका एक अभी तो जब वैक्षिन जल रही थी तो काफी संख्या में लोग आ रहे थे और क्या है कि लॉक्ट डॉप्टार्म की वजे एक सफसे और बिलोगों में जागरुता नहीं पर जा갔़ जागरुता के लिए अब बताते वार-वार बोला जा रहा है कि आप लोग वैक्षिन al यहां और वेक्सिन करने से आप लोग सुरख्षित रहेंगे और इसाथ नहीं कि आप लोग समझे कि अगर वेक्सिन लगे आप समझे कि हम सुरख्षित नहीं तो ऐसा नहीं है और लोग पॉजेटिव आ रहे हैं कि कोरोना अगर्टी का लगता है उसके बाद भी आप लोग को वैक्सीन दोरी बना के रखना है और प्रोटोकॉल के तहर सारे नियम को पालम करना है आप लोग को